हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो मैं आज आपके लिए फिर से एक कम तेल में और कम मसालों में बनने वाली झटपट रेसिपी लेकर आई हूँ। तो इसके लिए मैंने एक बाउल में पोहा ले लिया, एक कटोरी। अब इसको अच्छे से पानी से धो लेंगे। पानी से वॉश करने के बाद इसको हम 10 मिनट के लिए रख, ढक कर रख देंगे ताकि ये पोहे में जो मॉइस्चर है वो सारा ऑब्जर्व हो जाए। पोहे में पानी डालकर नहीं रखना है, इसको सिर्फ पानी से धो लेना है। तो मैंने इसके लिए कुछ वेजिटेबल्स लिए हैं, गाजर, हरी शिमला मिर्च, लाल शिमला मिर्च, चॉप्ड अनियन, येलो शिमला मिर्च, चॉप करके बीन्स लिए हैं। आप चाहे तो कोई भी वेजिटेबल यूज़ कर सकते हैं। तो पोहे को 10 मिनट हो चुके हैं। देखो पोहा कैसे खिला खिला सा लग रहा है। पोहे ने सारा मॉइस्चर ऑब्जर्व कर लिया है। इसके बाद हम एक मिक्सी का जार लेंगे और उसमें पोहा डाल देंगे। पोहा डालने के बाद इसमें मैं थोड़ी सी सूजी ऐड कर रही हूँ। इससे जो हमारी चीले की बाइंडिंग है वो बहुत अच्छी होगी। इसके बाद मैंने आधी कटोरी के करीब पानी लिया है, आधी कटोरी दही डाली है। अब जार बंद करके हम इसका बैटर रेडी कर लेंगे। बैटर रेडी हो गया है, देखो कितना ही स्मूथ बैटर रेडी हुआ है। अब हम इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। एक बार फिर से बता रही हूँ, एक कटोरी पोहा लिया है, आधी कटोरी से कम सूजी ली है, आधी कटोरी दही ली है। अब थोड़ी सी मैं इसमें चिली फ्लेक्स डालूंगी, थोड़ा सा नमक ऐड करूंगी और थोड़ी सी काली मिर्च। इसमें मैंने ज़्यादा मसालों का यूज़ नहीं किया है। थोड़ा सा पानी डालकर अब मिक्सचर को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्सचर को अच्छे से ही मिक्स करना है ताकि जो नमक मसाले वगैरह है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। थोड़ा सा पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बैटर हमारा बहुत ज़्यादा थिक और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए। अब जो वेजिटेबल्स कट की थी वो सारी बैटर में डाल देंगे। दोस्तों, आप चाहे आपके पास जो भी वेजिटेबल हो, आप खाते हो शौक से, वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। मटर, स्वीट कॉर्न कुछ भी ऐड कर सकते हो आप। बैटर हमारा रेडी हो चुका है। देखिए इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो बिल्कुल ऐसी ही होनी चाहिए। अब गैस हमने ऑन करी। गैस ऑन करने के बाद हम इसमें एक पैन रखेंगे। पैन थोड़ा सा गर्म हो गया तो इस पर थोड़ा सा ऑयल डालकर उसको चारों तरफ से ग्रीस कर लेंगे। अब मटेरियल को थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। मटेरियल डालने के बाद इसको थोड़ा राउंड शेप देकर फैला देंगे और जो एक्स्ट्रा मटेरियल बाहर निकला हुआ है उसको स्पैचुला की हेल्प से राउंड शेप दे देंगे। अब मैंने थोड़ी सी वेजिटेबल बचा कर रखी थी, इसके ऊपर इसकी टॉपिंग करके हल्का सा फिंगर से प्रेस कर देंगे और इसको फाइव टू टेन मिनट्स के लिए ढककर रख देंगे।
देखो हमारा चीला कितना अच्छा रेडी हो रहा है, ऊपर से सूख गया है। अब इसकी हम साइड पलट लेंगे और दूसरी साइड से भी सेक लेंगे। जो साइड हमने पलटी है फ्रेंड्स, उस पर हमें ऑयल बिल्कुल भी नहीं लगाना है, क्योंकि हम ऑयल पहले ही लगा चुके हैं एक साइड पर, तो इसमें ज़्यादा ऑयल का हमें यूज़ नहीं करना है। ये देखो कितना अच्छा पैनकेक रेडी हुआ है। आप इसको नाश्ते में, evening snacks में, बच्चों के टिफ़िन में, किसी में भी दे सकते हैं। ये बहुत हेल्दी रेसिपी।